तो भाई यार सबको पता है मेरी साइट ब्लॉगिंग अड्डा डॉट इन है और इस पे मैं काम करता हूँ। ट्रैफिक भी मैंने काफ़ी लिया है। अभी के टाइम पे रिसेंटली मेरा एडसेंस इससे बैन हो गया है, पता नहीं किस कारण से हुआ। इनवैलिड क्लिक एक्टिविटी शायद बढ़ गई होगी, इसलिए इसका जो सी टी आर था लास्ट दिन वो बहुत ज़्यादा हाई चला गया था, तो गूगल ने एडसेंस बैन कर दिया। पर इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आपको कि इस साइट पर मैं कौन-कौन से इसेंशियल plugin यूज़ करता हूँ जो आपको काफ़ी अपनी वेबसाइट को ग्रो करने में हेल्प करेंगे। तो वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या है कि मैं आपको एक चीज़ बता देना चाह रहा हूँ यहाँ पे, अगर आप अपनी वेबसाइट को एकदम सिंपल रखते हो ना तो आपको ज़्यादा फालतू चीज़ें करने की ज़रूरत होती नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने सिंपल सी कैटेगरियाँ बनाई है और सिंपल सिंपल से मैं आर्टिकल यहाँ पे डालते रहता हूँ। एक जो मेन चीज़ होती है अथॉरिटी बढ़ाने वाली, वो होती है बैकलिंक्स और गेस्ट पोस्टिंग वगैरह से आप अथॉरिटी अगर बढ़ा लेते हो अपनी वेबसाइट की तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाती है। इसी के साथ मैं बात करने वाला था, आपको बताने वाला था वीडियो में थंबनेल आपने देख ही लिया होगा, जहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ है कि कौन-कौन से plugin हैं जो आपको यूज़ करना चाहिए अपनी वेबसाइट में। और अगर आप ज़्यादा plugin यूज़ करते हो अपनी वेबसाइट में तो आपकी वेबसाइट plugin ज़्यादा यूज़ करने से स्लो होती है, जिससे आपकी रैंकिंग में भी फ़र्क आपको दिख जाएगा। बाकी यहाँ पे हम बात करने वाले हैं plugin सेक्शन की। तो अभी देखो मैं आपको plugin सेक्शन में लेके चलता हूँ और यहाँ पे मैंने कुछ ही plugin रखे हुए हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हो मे बी। और सबसे पहले plugin की अगर हम बात करें तो वो है एड इंसर्टर। सबको पता है कि एड इंसर्टर plugin किस काम में आता है। तो एड इंसर्टर जो plugin है वो काम में आता है अपने ऐड को मैनेज करने में और एड प्लेसमेंट करने में। उसके बाद ये एक plugin है बल्क टाइम एंड चेंज। इसका मैं भी यहाँ पे बताऊँगा नहीं, बाकी थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे देता हूँ कि ये पोस्ट की डेट जो पब्लिश डेट होती है उसको चेंज करके उसको अपडेट करने में हेल्प करता है। फ्लोटिंग रिलेटेड पोस्ट, इसका मतलब ये है कि अभी इसको मैंने डीएक्टिवेट कर रखा है हालांकि, पर इसका जो काम होता है इस plugin का, वो काम ये होता है कि आप इस plugin से जो आपका स्टिकी ऐड नहीं होता नीचे फ़ोन में, वो वहाँ से आप अपने आर्टिकल को भी लगा सकते हो। उसके बाद जीपी प्रीमियम, तो आप देख सकते हो जो थीम मैंने लगा रखी है मेरी वेबसाइट के ऊपर, ये एक जनरेट प्रेस की जो थीम है उसका प्रीमियम वर्जन है। तो मैंने ये वाला जो plugin है जीपी प्रीमियम इसीलिए यूज़ किया हुआ है यहाँ पे। और जेट पैक, जेट पैक से आप क्या कर सकते हो कि आप अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक को मॉनिटर कर सकते हो। अब इनकी सेटिंग मैंने बताई नहीं है, अगर मैं सेटिंग बताने लग जाता सभी प्लगइन्स की तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाता, जो कि आपको भी बोरिंग लगता, इसलिए मैं सिंपल सिंपल सा बता रहा हूँ। मुझे पता है आप लोग स्मार्ट हो, आप खुद plugin को इंस्टॉल करके उसके नाम से चेक कर लो कि ये plugin किस काम में आता है। तो इसके बाद हमारा अगला plugin आता है मेटा टैग्स फॉर एसईओ। ये जो plugin है ना, मैं यूज़ करने का आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि ये plugin आपकी जो मेटा डिस्क्रिप्शन होता है उसमें टाइटल और कीवर्ड को अलग से प्लेसमेंट कर देता है, पर ये कभी-कभी स्पैमिंग भी मानी जाती है। तो इस plugin को मैं बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ, कभी-कभी मैं यूज़ करता हूँ, इसकी सेटिंग को मैं बार-बार चेंज भी करते रहता हूँ। उसके बाद वन सिग्नल पुश नोटिफिकेशन आपको पता ही होगा, ये आपके जो व्यूअर होते हैं उनको सब्सक्राइब करवाने का काम करता है, जिससे कि अगर आप कोई भी पोस्ट अपडेट करते हो आगे चल के तो उनका जो नोटिफिकेशन है वो जिन जिन ने भी सब्सक्राइब किया होगा वो उनके पास चला जाए। और रैंक मैथ यहाँ पे हमारा एस plugin होता है, जिससे कि हमारे पोस्ट का टाइटल सेट होता है, साइट मैप बनता है। उसके अलावा हम कौन सी कैटेगरी को इंडेक्स कराना चाहते हैं, कौन से टैग को इंडेक्स कराना चाहते हैं, मतलब कैटेगरी या टैग्स को इंडेक्स कराना चाहते हैं या फिर नहीं कराना चाहते हैं। पेजेस हमारे इंडेक्स रहेंगे, पोस्ट इंडेक्स रहेंगे, या फिर वेब स्टोरी के लिए भी रैंक मैथ ने भी अपनी सेटिंग को अपडेट कर दिया है। तो ये plugin भी सही plugin है, आप इसकी जगह यूज्ड एसईओ plugin भी यूज़ कर सकते हो, पर मैं पर्सनली अपनी साइट पे रैंक मैथ यूज़ करता हूँ क्योंकि मेरे को ये बहुत ज़्यादा सही लगता है। और इसके बाद अगला plugin हमारा आता है short code for date current date. इसमें क्या होता है, आपने देख रखा होगा बहुत सारे आर्टिकल में मेरे या किसी और के आर्टिकल में कि मैंने यहाँ पे ये लिखा हुआ है जैसे 2022, तो ये जो 22 और 23 हो गया है, अब तेईसवां नया साल आ गया है, तो ये 22 लिखा हुआ है यहाँ पे, पर ये ऑटोमेटिकली आपके कोडिंग के थ्रू ही आपके जो पोस्ट है उनकी डेट को चेंज कर देता है, या ईयर या जो भी आपने डाला हुआ है, डेट मंथ ईयर जो भी डाला हुआ है। तो ये उस plugin, ये plugin उसके काम आता है। और ये सिंपल सी एस एस जो plugin है ये मैंने इसलिए डाल के रखा हुआ है क्योंकि जो जनरेट प्रेस में जो मेरे को कस्टम सी एस एस डालना होता है वो इस plugin की मदद से डालता हूँ। तो ये plugin उसके लिए यूज़ में आता है। अगर आप चाहते हो इस plugin को यूज़ करना तो आप यूज़ कर सकते हो, वरना तो कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि एडिशनल सी एस एस करके एक ऑप्शन जनरेट प्रेस थीम में भी आता है। इसके अलावा अपड्राफ्ट plugin आपको बिल्कुल ज़रूरी में यूज़ करना चाहिए, इसकी सेटिंग आप देख लेना, आपको वहाँ से समझ आ जाएगा। पर ये जो है ये आपकी पूरी साइट का बैकअप गूगल ड्राइव में अपलोड करके रखता है, जहाँ से कि आपका साइट अगर कभी भी डाउन जाता है तो ये plugin जो है ये आपकी साइट को पाँच मिनट के अंदर जितना आपको नॉलेज रहेगा उसके हिसाब से नए सर्वर पर सेटअप कर देगा और पूरा का पूरा साइट रिस्टोर कर देगा, आपको बिल्कुल भी डेटा डिलीट ना होगा। और इसमें एक सेटिंग भी होती है, वो भी बता देता हूँ आपको कि हर सात दिन में आपको अपडेट कर बैकअप लेना है अपनी साइट का, या फिर वीकली लेना है, मंथली लेना है, वो भी इसमें सेटिंग होती है। तो आप वीकली सेटिंग का ऑप्शन इसमें हमेशा इनेबल करके रखें क्या, ताकि जब भी आपका साइट सात दिन के अंदर जितना भी पोस्ट वगैरह जाता है वो अपने आप ये बैकअप लेके आपके ड्राइव पे अपलोड कर दे। और Wp Rocket से तो भाई आप सबके सब परिचित होंगे, और यहाँ पे Wp Rocket अहम भूमिका निभाता है साइट को रैंक कराने में, क्योंकि ये आपका speed optimization, core web vitals, L C P issue सारे फिक्स करके रखता है, जिससे आपका साइट एकदम मक्खन की तरह चलता है और ऐड जो आपके होते हैं वो तुरंत लोड होते हैं, जिससे आपका रेवेन्यू भी ज़्यादा बनता है। तो ये plugin भी आपको यूज़ करना चाहिए। और जिन लोगों को नहीं पता है कि Wp Rocket कहाँ मिलेगा फ्री में, तो मैं बता दूं कि फ्री में ये plugin नहीं मिलता है, ये plugin आपको ख़रीदना पड़ेगा। और इसका जी पी एल वर्जन मैंने कोर वाई बीटल कैसे फिक्स करे वाली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो में भी इसका मैं जी पी एल वर्जन दे दूंगा, पर जी पी एल वर्जन यूज़ करने का मैं आपको रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि उससे आपकी साइट बाई चांस अगर हैक हो जाती है तो फिर उसमें मेरी जिम्मेदारी किसी भी तरह से नहीं रहेगी। तो आप सोच समझ के G P L plugin use करें, मैं लिंक नीचे दे दूंगा। इसके बाद हमारा अगला plugin आता है डब्ल्यू पी कोड लाइट।
ये बेसिकली हेडर, फुटर और बॉडी सेक्शन में थीम के कोड डालने के काम आता है। आप इसके अलावा कोई और plugin भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि हेडर, फुटर, कोड मैनेजर, या फिर आप ज़्यादा अच्छे कोडिंग, आपका जो बैकग्राउंड वो कोडिंग का ही है तो फिर आप डायरेक्ट थीम के कोडिंग सेक्शन में जाके भी कोड को मैनेज कर सकते हो। और W P S hide login, ये जो plugin है ये आपका जो डब्ल्यू पी एडमिन वाला यू आर एल होता है उसको चेंज करने का काम करता है। तो बस इतने से plugin ही मैं अपनी ब्लॉगिंग अड्डा वेबसाइट में यूज़ करता हूँ और लगभग मेरे पास जितनी भी वेबसाइट में सारी वेबसाइट में बस केवल इतने ही plugin यूज़ करता हूँ। हाँ, plugin एक दो बढ़ सकते हैं, घट सकते हैं, जैसे कि लेजी लोड हो गया इमेज ऑप्टिमाइजेशन के लिए, ये सब कर सकते हैं। बाकी जो बेसिक plugin है मेरे वो यही plugin है। तो आई होप यार वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो ब्लॉगिंग करते हैं, और फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।